Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे आम का सूखा अचार। बहुत ही कम तेल में बनाएंगे हम इसे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ली है कच्चा आम लगभग तीन किलो और इसे मैंने सुखा लिया है। इसे अच्छे से धोकर काट के इसमें मैंने हल्दी और नमक लगाकर तकरीबन छः से सात घंटे के लिए धूप में छोड़ दिया था। तो कुछ मसाले लेंगे हम जिसे हमें भूनना है। तो सबसे पहले इन मसालों में हम लेंगे लाल सूखी मिर्च। तीखे के अनुसार आप सूखी लाल मिर्च ले सकते हैं। इसके बाद मैंने लिया सौंफ, खड़ी धनिया, मेथी दाना, अजवाइन, ज़ीरा और कलौंजी। तो ये सब सामान मैंने लिया है। इसके अलावा जो मैंने ली है वो है राई। इसके बाद इन सारे खड़े मसालों को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है, बस हल्का सा इसको हमें रोस्ट कर लेना है। तो एक कढ़ाई में मैंने इसको रोस्ट कर लिया है। राई को मैं अलग भूनूंगी और ये बाकी के मसालों को मैं पहले भून लेती हूँ। तो अच्छे से ये अब रोस्ट हो गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये बहुत अच्छा सा इसमें एक स्मेल आ गई है। तो अब हम इसे पलट लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक कि हम राई को भून लेंगे बहुत ही हल्के से, और इसे हमें कड़कने नहीं देना है, बस हल्के से ही इसको रोस्ट करना है हमें। तो राई भी हमारी अच्छे से रोस्ट हो गई है। अब हमारा पहला जो मसाला था वो ठंडा हो चुका है। इसे हम मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। हमें अच्छे से इसको पीस लेना है। तो मैंने इसका फ़ाइन पाउडर बना लिया है, लेकिन जो राई है उसे हमें दरदरा ही पीसना है, इसको हमें बिल्कुल भी फाइन नहीं करना है। इसके बाद हमने लेनी है थोड़ी सी हींग लेनी है मैंने, और थोड़ा सा हमने कलौंजी फिर से लिया है और सौंफ ली है खड़ी। तो हमने इसको और पीसना नहीं है, पहले भी मैं पीस चुकी हूँ। इसके बाद मैंने काला नमक लिया है, काला नमक थोड़ा ज़्यादा लेंगे, और सफ़ेद नमक लिया है मैंने। अब इस सारे मसालों को मैंने जो पीस लिए हैं और जो खड़े हैं, इन सारे मसालों को हमें इस आम में मिला देना है। तो अब हमें इसमें इसको सही से रखने के लिए और इसको गलने के लिए इसमें हमने सफ़ेद सिरका डाला है, हल्दी डाली है तीन टीस्पून, और इसको मिक्स करने के लिए इसमें जिससे कि सारा मसाला जो है आपस में चिपक जाए इस आम के, तो हमने इसमें बड़े चम्मच तेल के डाले हैं, सरसों के तेल के। ज़्यादा हमें इसमें तेल नहीं डालना है और इसे हमें अच्छे से अब मिक्स कर लेना है। तो ये अब बिल्कुल अचार तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक जार में भरेंगे। आप किसी भी प्लास्टिक के डिब्बे में या आप इसको कांच के डिब्बे में भर सकते हैं। तो इसकी तली में मैंने थोड़ा सा तेल लगाया है, ज़्यादा नहीं, एक टेबल स्पून मैंने इसमें तेल डाला है। और इस अचार को जो मैंने सब मिक्स किया है मसाला, इसको हमें इसमें दबा दबा के पुश करके इसको हमें अंदर भरना है और सारा हमें ऐसे ही भरना है दबा दबा के, एक के ऊपर एक। हमें बिल्कुल भी इसमें एयर आने नहीं देनी है और इसको हमें अच्छे से भर देना है। जो लास्ट में मसाला बचा है वो भी मैं इसके ऊपर से डाल दूँगी।
और क्योंकि ये अचार का मसाला थोड़ा सा ऊपर रह गया है तो हमने इसमें थोड़ा सा तेल और ऊपर से डाल देना है, जिससे कि जिस सारा मसाला जो है वो कच्चे आम में अच्छे से मिल जाए। तो हमने इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है ऊपर से और इसे हमने अब बंद कर दिया है। तो आप ऐसे ही इसको, अगर प्लास्टिक का है ये तो प्लास्टिक के जार को ऐसे ही आप बाहर रख सकते हैं, धूप में बहुत जल्दी गल जाता है। और अगर आपका अचार नहीं गल रहा है तो आप इसमें सिरका डाल दें तो ये आसानी से गल जाएगा। कभी-कभी मोटे छिलके होने की वजह से भी अचार नहीं गलता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।